नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि Delhi Waqf Board को 123 संपत्तियों का लेखा जोखा ना दिखाना भारी पड़ गया है। दरअसल केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला लिया है और Delhi Waqf Board से इन 123 जमीनों को वापस लेने का बड़ा फैसला ले लिया है। दरअसल केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने Delhi Waqf Board की 123 संपत्तियों को अपने कब्जे में लेने का फैसला किया है, जिनमें मस्जिद, दरगाह और कब्रिस्तान भी शामिल हैं। आपको बता दें कि Delhi Waqf Board के अध्यक्ष और इसी के साथ ही aam aadmi party से विधायक amanatullah khan ने केंद्र सरकार के इस कदम को लेकर के बौखलाए हुए नजर आ रहे हैं और amanatullah khan ने सीधे तौर पर जोर देकर के कहा कि वो केंद्र सरकार को वक्फ संपत्ति का अधिग्रहण करने नहीं देंगे। आपको बता दें, दरअसल दिल्ली में सबसे बेशकीमती अरबों खरबों की संपत्ति Delhi Waqf Board के हाथ से निकल गई है। इस बारे में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने Delhi Waqf Board के चेयरमैन को पत्र भी लिखा था। ऐसा बताया गया है कि Delhi Waqf Board की 123 डी नोटिफाइड प्रॉपर्टी अब बोर्ड के पास नहीं रहेगी। अब अर्बन डेवलपमेंट मंत्रालय की ओर से Delhi Waqf Board को ऑर्डर भेज दिया गया है। बता दें कि Delhi Waqf Board ने दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा बनाए गए दो सदस्य पैनल के सामने अपना पक्ष नहीं रखा है। हालांकि उसे कई बार मौका दिए गए थे, लेकिन उसके बाद भी Delhi Waqf Board ने अपना पक्ष नहीं रखा था। बता दें कि मंत्रालय के द्वारा भेजे गए ऑर्डर में ये कहा गया है कि अब तक 123 प्रॉपर्टी पर उनका कोई इंटरेस्ट सामने नहीं आया था और इसको देखते हुए अब कोई जवाब नहीं आया और अब Waqf Board का कोई हक नहीं रहा, क्योंकि बोर्ड की ओर से कोई ऑब्जेक्शन रिप्लाई दो सदस्य पैनल के सामने नहीं रखा गया था। पैनल की रिपोर्ट के मुताबिक ये ऑर्डर जारी किया गया है। आपको बता दें कि मंत्रालय के भूमि एवं विकास कार्यालय ने कहा कि जस्टिस, जो कि अब रिटायर्ड हो चुके हैं, एसपी गर्ग की अध्यक्षता वाली दो सदस्यीय समिति ने अपनी रिपोर्ट में गैर अधिसूचित वक्फ संपत्तियों के मुद्दे पर यह कहा कि उसे Delhi Waqf Board से कोई प्रतिनिधित्व या आपत्ति प्राप्त नहीं हुई है। इसी के साथ ही एलएनडीओ के पत्र के अनुसार दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश पर केंद्र सरकार ने समिति का गठन किया था। आपको बता दें कि अब इस चीज को लेकर के ऐतराज जताते हुए नजर आ रहे हैं। amanatullah khan ने ट्वीट किया और इस चीज को लेकर के विरोध दर्ज कराया है और उन्होंने सीधे तौर पर यह कहा है कि हम केंद्र सरकार को इस भूमि का अधिग्रहण करने नहीं देंगे। बता दें कि amanatullah khan ट्वीट कर लिखते हैं, अदालत में हमने 123 वक्फ संपत्ति पर पहले ही आवाज उठाई है। उच्च न्यायालय में हमारी रीट याचिका संख्या 1961 2002 लंबित है।
कुछ लोगों द्वारा इस बारे में झूठ फैलाया जा रहा है और इसका सबूत आप सबके सामने है। हम Waqf Board की संपत्ति पर किसी भी तरीके का कब्जा नहीं होने देंगे। बता दें कि इसी के साथ ही बोर्ड के अध्यक्ष ने शुक्रवार को केंद्रीय मंत्रालय के उपभूमि और विकास अधिकारी को दिए जवाब में यह भी कहा है कि Delhi Waqf Board दो सदस्यीय समिति के गठन के खिलाफ जनवरी 2022 में उच्च न्यायालय में याचिका दायर कर चुका है। बता दें कि इन 123 प्रॉपर्टी में संसद मार्ग और इंडिया गेट की मस्जिदें भी शामिल हैं, तो कई दरगाह और अरबों की संपत्ति शामिल है। बता दें कि इनमें इनमें से इन 123 प्रॉपर्टी का मालिकाना हक यूपीए सरकार ने Waqf Board को दिया था। इसके खिलाफ हिंदू संगठन कोर्ट गए थे और लुटियंस जोन की कई मस्जिदों पर भी मंत्रालय ने नोटिस चस्पा किए हैं। ये मस्जिदें भी 123 प्रॉपर्टी में ही गिनी जाती हैं। आपको बता दें कि पत्रकार सुशांत सिन्हा ने भी अपने शो पाठशाला में बाकायदा Waqf Board की संपत्तियों को लेकर के जिक्र किया है और उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि अगर भारत में जब ये कहा जाता है कि भारत धर्मनिरपेक्ष का राज्य है और किसी भी धर्म को लेकर के, किसी भी जाति को लेकर के एक तरफा व्यवहार नहीं किया जाएगा, तो आखिर Waqf Board को इतना हक क्यों दिया जाता है और भी संगठन को लेकर के इस तरीके से समितियां क्यों नहीं गठित की गई है, उनको इतनी प्रॉपर्टी क्यों नहीं दी जाती है। बता दें कि उन्होंने इस बात पर भी खुलासा किया कि कैसे मनमोहन सिंह की तत्कालीन सरकार ने 2014 से पहले जो इलेक्शन होने थे उससे पहले रातों रात ये फैसला लिया था और 123 जो अरबों खरबों की प्रॉपर्टी बताई जा रही है लुटियंस दिल्ली के अंदर, वो प्रॉपर्टी Waqf Board के नाम कर दी थी। ऐसे में अब 123 प्रॉपर्टी को लेकर के अभी ये मामला जो है दिल्ली की कोर्ट में चल रहा है। ऐसे में Delhi Waqf Board की ओर से इस प्रॉपर्टी को लेकर के कोई डिटेल्स या फिर कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया गया, जिसके बाद केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला किया और केंद्र सरकार के द्वारा इन 123 प्रॉपर्टी पर अधिग्रहण कर लिया जाएगा और Waqf Board के हाथों से ये प्रॉपर्टी अब छीन ली जाएगी। आपको बता दें कि बात न सिर्फ दिल्ली की है, बल्कि अगर हम पाठशाला शो की बात करें जो कि सुशांत सिन्हा अपने शो में बताते हैं, इसके मुताबिक भारत के कैस भारत के कई अन्य हिस्से हैं जहां पर लगातार Waqf Board अपने प्रॉपर्टी होने का दावा करती है। इसी के साथ ही उन्होंने साउथ को लेकर के कई सारे एग्जाम्पल दिए थे जिसमें कि वो मंदिर, गांव, तमाम ऐसी चीजें थे जो कि शामिल थे और ये जो चीजें हैं वो 200-300 साल पहले नहीं बल्कि 1500-1600 साल पहले का एक मंदिर है तमिलनाडु में, उसमें भी Waqf Board ने अपनी प्रॉपर्टी होने का दावा किया है। ऐसे ही दो तीन गांवों का नाम भी उन्होंने गिनवाया कि कैसे Waqf Board ने इस पर कब्जा किया, क्योंकि उन्होंने सीधे तौर पर ये नोटिस दी और उनका कहना है कि ये जो जमीन है और ये जो गांव का क्षेत्रफल है वो Waqf Board के अंडर में आता है। ऐसे में ये प्रॉपर्टी Waqf Board की हुई है और वहां पर उन लोगों का कोई हक नहीं बनता। इसी के साथ ही तमाम लोगों के इंटरव्यूज में उसमें दिखाए गए हैं जो कि किसान है, वहां पर संबंधित स्थानीय लोग हैं, उनका कहना है कि हमारे पास इन जमीनों को लेकर के पूरा कागज है, इसके बावजूद Waqf Board जो है वो ये कह रहा है कि ये संपत्ति उसकी है। इसमें से कई सारे किसान हैं जिनका कहना है कि वो खेतों में कई वर्षों से इस तरीके से फसल उगा रहे हैं और उनका जो जीवन है वो पूरी तरीके से इसी खेती को लेकर के चलता है। लेकिन अगर Waqf Board इस तरीके से दावा करेगी और आप इस प्रॉपर्टी पर अपना मालिकाना हक जमाएगी तो हम कहाँ जाएंगे। अगर हम बात दिल्ली की Waqf Board की करें तो फिलहाल दिल्ली की Waqf Board ने 123 प्रॉपर्टी को लेकर के कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई थी और इस चीज को लेकर के जब जो दो कमेटी गठित की गई थी, दो पैनल गठित किया गया था कोर्ट के द्वारा, तो इसको लेकर के कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया गया था और जो कागजात मांगे गए थे तो जो तमाम चीजें 123 प्रॉपर्टी को लेकर के कही गई थी उसकी ओर से कोई भी जवाब Delhi Waqf Board के अध्यक्ष या फिर उनके लोगों के द्वारा नहीं दी गई थी, जिसकी वजह से अब केंद्र सरकार ने यह फैसला लिया है और 123 जो कि लुटियंस दिल्ली की प्रॉपर्टी है उसको वापस लेने का ये बड़ा फैसला है। देखने को मिलता है कि कैसे तुष्टिकरण की राजनीति की वजह से कांग्रेस ने तत्कालीन समय पर ये तमाम प्रॉपर्टी Waqf Board के नाम कर दी थी और ये कोई ऐसी वैसी प्रॉपर्टी नहीं बल्कि ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे लोकेशंस पे है और अगर इसकी ज़मीनों की कीमतों की बात करें तो ये भी बहुत ज़्यादा है। सारे के सारे लुटियंस दिल्ली, इंडिया गेट ऐसी जगहों की प्रॉपर्टी है जिन्हें कि Waqf Board को दे दिया है। ऐसे में सवाल उठता है कि कांग्रेस इस तरीके से तुष्टिकरण की राजनीति कर रही थी, इसके बावजूद 2014 का लोकसभा चुनाव हार गई। हालांकि कांग्रेस की ओर से यह डिसीजन बढ़िया लिया गया था कि अगर वो तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं और ये जो प्रॉपर्टी है Waqf Board के नाम कर देते हैं, एक तरफा उनकी जो राजनीति शुरू से चली आ रही है उसको और बढ़ावा देंगे तो शायद 2014 में एक बार फिर से यूपीए की सरकार बनेगी और एक बार फिर से कांग्रेस की जीत होगी। लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिला। 2014 में जिस तरीके से Modi लहर थी तो उसमें देखने को मिला कि 2014 में देश के जो प्रधानमंत्री थे वो नरेंद्र Modi बने और इसी के साथ ही एनडीए की सरकार आई। ऐसे में यह कांग्रेस को बड़ा झटका था और 123 प्रॉपर्टी Waqf Board के नाम करने के बावजूद कोई भी फायदा उन्हें राजनीतिक तौर पर नहीं मिला। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।